अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, this is Sabi Hashmi. आज का जो हमारा लेक्चर है, Lecture20, ये लास्ट लेक्चर है। इसके बाद जो है वो डबल लेयर PCB designing से रिलेटेड जो जो टेक्निक्स थी या रूल्स एंड रेगुलेशन थे वो आज के लेक्चर के अंदर कंप्लीट हो जाएंगे। और उसके बाद जो है मैं इस सीरीज़ को यहाँ ब्रेक कर दूँगा। Then जो है कुछ प्रोजेक्ट्स के ऊपर जो है मैंने काम करना है, कुछ क्रिएटिव आइडियाज़ हैं जो कि मैंने आपके साथ शेयर करने हैं, तो उनके ऊपर वीडियोज़ आएंगी। उसके साथ साथ जो है बीच में गिव अवे अनाउंसमेंट भी होगी, तो इसलिए जो है वो चैनल को फॉलो करते रहिए करते रहिएगा। वीडियो को लाइक भी करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। और अगर कोई चीज़ जो है वो आपको समझ में नहीं आ रही तो आप मुझसे कमेंट के ज़रिए पूछ सकते हैं। अगर कोई डिज़ाइनिंग से रिलेटेड कोई चीज़ आपने पूछनी है तब भी आप मुझे जो है वो कमेंट के ज़रिए बता सकते हैं, उसके ऊपर मैं आपको वीडियो बना के जो है वो आ, बता सकता हूँ। तो आज का जो लेक्चर है बहुत इंपॉर्टेंट है। वो इसलिए इंपॉर्टेंट है, अगर आप फ्रीलांसिंग करते हैं या किसी कस्टमर के लिए PCB design करते हैं तो आपको जो है ये दो चीज़ें जो है वो पता होनी चाहिए। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको ये एक PCB दिखाऊंगा। ये मेरे क्लाइंट की एक PCB है जो कि मैंने बनाई थी, और दिखाने का मकसद ये है कि काफ़ी कॉम्पैक्ट है ये। तकरीबन इसका जो साइज़ है two by two by one point five inch इसका साइज़ है, यानी कि कह लें कि यहाँ से ये वन पॉइंट फाइव है और यहाँ से जो है ये two point two five inch है। अच्छा, अब जो मैंने आपको बताना है वो ये है, सबसे पहली चीज़ ये है कि अगर आप इसकी इंडिविजुअल लेयर या इंडिविजुअल कह लें कि टॉप या बॉटम को आप देखना चाहते हैं तो वो किस तरीके से आप देखेंगे, ठीक है, Altium के अंदर। तो आपने जो है यहाँ पर इस पर क्लिक करना है करंट लेयर पे, ठीक है। जैसे ही आप करंट लेयर पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको जो है वो ऑप्शन मिल जाएंगे लेयर को ऑन ऑन एंड ऑफ करने का, ठीक है। आप इंडिविजुअली ये आई पे क्लिक करके ऑन एंड ऑफ कर सकते हैं, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर आप जाएंगे व्यू ऑप्शन में, ठीक है। व्यू ऑप्शन में जो है आपने यहाँ से सिंगल लेयर मोड, इसको आपने जो है वो ऑन कर देना है। जैसे ही आप ऑन कर देंगे तो इस तरीके से आपके पास जो है वो सिंगल लेयर मोड ऑन हो जाएगा। सिर्फ आप उसी लेयर को देख सकते हैं जिस लेयर को आप सिलेक्ट करेंगे। फॉर एग्जांपल जैसे यहाँ पर नीचे सिलेक्ट हुआ हुआ है टॉप लेयर, तो इसलिए टॉप लेयर जो है यहाँ पर आपको उसके ट्रैक नज़र आ रहे हैं, ठीक है। अगर आप यहाँ से बॉटम सेलेक्ट कर देंगे तो यहाँ से आपको बॉटम लेयर्स जो है वो नज़र आएंगी। अगर आप मैकेनिकल सेलेक्ट कर देंगे तो इस तरीके से मैकेनिकल लेयर आपको शो होगी। Top assembly, top three D, Bottom assembly, bottom card या टॉप ओवरले, सही है। तो इससे आसान, इससे होता ये है कि जो भी टैक्स हैं, जैसे for example top overlay, तो इसके अंदर जो भी टैक्स हैं उनकी अलाइनमेंट, जैसे कि देखें ये आर टेन है, इसको मैं इस तरीके से अलाइन कर दूंगा। तो जो जो टैक्स हैं उनको आप इजीली जो है वो क्लियरली जो है देख सकते हैं और उनकी अलाइनमेंट जो है वो प्रॉपर कर सकते हैं। उसके अलावा जो है आप यहाँ पर लेयर्स जो है वो ईज़िली देख सकते हैं कि कोई लेयर जो है वो नाइन्टी डिग्री तो नहीं है, या कह लें कि सारे ट्रैक जो है वो प्रॉपर हैं, आपने जो साइज़ रखा है या जो क्लियरेंस रखी है उसके मुताबिक है या नहीं। तो ये जो ऑप्शन है ये बहुत ही ज़्यादा कह लें कि इम्पोर्टेंट जो है वो मेरी नज़र में तो है, क्योंकि क्योंकि जो है मैं इस इससे जो है वो मुझे काफ़ी हेल्प होती है और मैं डायरेक्टली जो है वो अपनी जो भी गलतियाँ हैं डिज़ाइन फाइनल करने के बाद जो है मैं इस तरीके से जो है वो देखता हूँ और उसको फिर जो है वो कह लें कि करेक्ट कर लेता हूँ। देन फिर जो है यहाँ से आप बॉटम ओवरले भी दे सकते हैं, ठीक है। बॉटम पे कोई नाम नहीं, आ, मैंने जो है वो कोई टैक्स नहीं लिखा है इसलिए यहाँ पर कोई शो नहीं हो रहा। तो फिर यहाँ से आप इसको ऑफ भी कर सकते हैं, ठीक है। एक तो ये ऑप्शन हो गया जो मैंने आपको बताना था। और अगर मैं आपको इसकी जो है वो थ्री डी भी दिखाना चाहूँगा, ये इसका थ्री डी व्यू है। अच्छा, ये यहाँ पर जो है ना ये एस टी एम का बोर्ड लगेगा, S T M blue pill one zero three जो है वो यहाँ पर जो है वो एज इट इज़ जो है वो यहाँ पर कह लें कि इंस्टॉल हो जाएगा और फिर ये जो है सर्किट जो है वो कोडिंग के मुताबिक जो है वो काम करेगा। टू डिजिट रिजॉल्वर के नाम से ये सर्किट जो है वो मैंने डिज़ाइन किया है कस्टमर के लिए, ठीक है। तो ये तो हो गया। अच्छा, अब जो दूसरी चीज़ है जो मैंने आपको बतानी है वो ये है कि होता ये है कि जब आप फ्रीलांसिंग करते हैं तो आपको कस्टमर जो है इस तरीके की PCB जो है वो सेंड करते हैं और PCB फाइल जो है वो आपको भेजते हैं। अच्छा, अब वो PCB फाइल जब आपको भेजते हैं तो आपको जो है वो आपके पास अब वो लाइब्रेरी है या नहीं। होता ये है कि आ, हर किसी के पास जो है वो ऑनलाइन एक्सेस तो होता नहीं है। जैसे फॉर एग्जांपल मुझे तो Altium Altium ने जो है स्पॉन्सर किया हुआ है और उन्होंने मुझे जो है अपना सॉफ्टवेयर जो है वो फ्री दिया हुआ है, तो मैं यहाँ पर जो है वो ऑनलाइन हूँ और कोई भी कंपोनेंट जो है वो मैं ईज़िली ऑनलाइन जो है वो देख सकता हूँ। हर किसी के पास ये एक्सेस नहीं होता, तो होता यह है कि लोग जो है वो क्रैक वर्जन से जो है वो PCB डिज़ाइन करते हैं, स्कीमेटिक डिज़ाइन करते हैं, और अगर उनसे कोई चीज़ नहीं हो रही होती, फॉर एग्जांपल कोई ट्रैकिंग नहीं हो रही या राउटिंग नहीं हो रही, तो फिर वो आपसे कांटेक्ट करते हैं, चाहे वो फाइवर से करते हों या अपवर्क से करते हों या कोई भी प्लेटफॉर्म हो, उससे वो आपसे कांटेक्ट करते हैं कि भाई ये PCB जो है वो आप एडिट करके दे दो या डिज़ाइनिंग करके दे दो या राउटिंग करके दे दो। तो होता यह है कि उनके पास जो कंपोनेंट या कह लें लाइब्रेरी होती है वो उनके पीसी में होती है, ठीक है। वो आपको फ़ाइल तो भेज देते हैं। अब होता यह है कि जैसे ही आप शेमेटिक पे जाएंगे, फॉर एग्जांपल ये हमारी शेमेटिक है और यहाँ से मैं जो इसको अपडेट पे क्लिक करूँगा और जैसे ही आप यहाँ से एग्जीक्यूट चेंज करेंगे तो यहाँ पर डन की जगह जो है वो क्रॉस आ जाएगा। वो क्रॉस इसलिए आ जाएगा क्योंकि आपके पास लाइब्रेरी का जो है फुटप्रिंट नहीं होगा, आपके पास लाइब्रेरी मौजूद नहीं होगी, जिसकी वजह से जो जो भी लाइब्रेरी है वो शेमेटिक से PCB में कन्वर्ट नहीं होगी। समझ रहे हैं आप बात को? तो अब ये आप लाइब्रेरी एक्सट्रैक्ट कैसे कर सकते हैं, इंपोर्ट कैसे कर सकते हैं, इस फाइल इस फाइल से ही आप लाइब्रेरी इंपोर्ट और एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। उसका जो मेथड है वो मैंने आपको आज बताना है। जो इतनी लंबी मैंने की है उसका मतलब ही ये था कि आपको जो है वो समझ में आ सके कि ये होता कैसे है। अब मैं आपको जो है वो दिखाता हूँ कि होगा कैसे। ये मेरा फाइबर का फोल्डर है और यहाँ पर ये रिले ड्राइवर का मैंने सर्किट एक डिज़ाइन किया था कस्टमर के लिए। तो यहाँ पर जो है हम फाइल ओपन कर लेते हैं। नहीं, इसमें भी मैंने लाइब्रेरी जो है वो क्रिएट कर ली थी। इसके अलावा रिले ड्राइवर ये मैंने Altium पे बनाया था या हाँ ठीक। अच्छा, ये सारे सर्किट जो है मैं बंद कर देता हूँ ताकि जो है वो कंफ्यूजन ना हो। Close project. अच्छा, पहले मैं आपको जो है वो डिफरेंस दिखाना चाहूँगा, देन फिर हम आगे बढ़ते हैं। काफ़ी छोटा सा सर्किट है जो कि मैंने डिज़ाइन किया था। अच्छा, आप यहाँ देख सकते हैं मेरे पास दो फाइल हैं। एक है रिले ड्राइवर जो कि मैंने अभी खोला है, आ, मतलब इससे पहले जो खोला है, और अभी जो फाइल खोली है वो ये है जिसका नाम मैंने जो है वो क्या रखा है, सर्किट है, और उसका कोई नाम मैंने दिया नहीं है। तो अब यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ देखिए यहाँ पर कौन कौन सी फाइल अवेलेबल है। सोर्स डॉक्यूमेंट के अंदर शेमेटिक फ़ाइल है, PCB फाइल है, इस इसकी शेमेटिक है, इसकी PCB है, फिर शेमेटिक नंबर टू है, फिर उसकी कह लें कि ये PCB फाइल है, फिर जो है वो गड़बड़ फाइल है इन दोनों की। फिर इसके अंदर जो है एक लाइब्रेरी का जो है वो फोल्डर है और उसमें कंपाइल लाइब्रेरी के नाम से है और रिले ड्राइवर के नाम से, यानी कि इस फाइल की जो है मैंने कंपाइल लाइब्रेरी जो है वो एक्सट्रैक्ट कर ली है। किस तरीके से की है वो मैं आज वो मैं आपको वीडियो के अंदर बताऊंगा, ठीक है। और ये जनरेटेड है। अच्छा, ये जो हमने फ़ाइल खोली है देखिए इसके अंदर सिर्फ दो ही डॉक्यूमेंट है, PCB फाइल और शेमेटिक फ़ाइल। ये शेमेटिक फ़ाइल है, ये PCB फाइल है। इसके अलावा और कोई फ़ाइल इसके अंदर नहीं है, ना लाइब्रेरी की फ़ाइल है, ना लाइब्रेरीज़ है, ना कंपाइल लाइब्रेरीज़ है, ना जनरेटेड है, कुछ भी नहीं है। तो अब ये किस तरीके से की जाती हैं वो मैं आज की वीडियो के अंदर आपको बताऊंगा। पहले मैं इसको क्लोज़ कर दूं और अब आप करना ये है कि आपने जो है वो जाना है PCB फाइल में, ठीक है, और डिज़ाइन में जाना है और आपने make integrated library पे क्लिक करना है।
यहाँ पर जो है वो थोड़ा टाइम लगेगा, ठीक है। आपने जाना है डिज़ाइन में और make integrated library पे क्लिक करना है। जैसे ही आप make integrated library पे क्लिक करेंगे, आप देख देख सकते हैं उसी वक्त जो है वो फोल्डर क्रिएट होगा लाइब्रेरी का, कंपोनेंट का, नेट का, ठीक है। लाइब्रेरी के अंदर कंपाइल लाइब्रेरी के अंदर जो है PCB प्रोजेक्ट के नाम से लाइब्रेरी जो है वो एक्सट्रैक्ट हो चुकी है, ठीक है। कंपोनेंट्स भी आ गए सारे, C one, C two, C three, C four, और जो जो कंपोनेंट्स के अंदर यूज़ किए हैं वो सब यूज़ हो आ, मतलब कह लें कि एक्सट्रैक्ट हो गए, और जो भी डेटा था वो सारा जो है वो इंपोर्ट हो चुका है इस PCB फाइल से, ग्राउंड, नेट वायर, VCC, सही, ईच एंड एवरीथिंग जो है वो इंपोर्ट हो गई है इसी फाइल से, ठीक है। अब आपने जो है इसको सेव करना है, ठीक है। अगर आप अब आप जो है आप चाह रहे हैं कि इसको जो है मैं अपनी लोकेशन पे जो है वो सेव करना है, तो करेंगे कैसे, आपने इस पर डबल क्लिक करना है PCB प्रोजेक्ट के ऊपर। तो PCB प्रोजेक्ट फाइल के नाम से ये फाइल जो है वो क्रिएट हो कह लें कि ओपन हो जाएगी। फिर आपने जो है इसको सेव करना है, और सेव मैं ही करूँगा क्योंकि मैंने ये ऑर्डर नंबर 48 किसी कस्टमर की किया था, तो मैं इसको यहीं पर सेव करूँगा। तो ये फ़ाइल जो है वो सेव हो गई है, यानी कि जो हमने लाइब्रेरी इंपोर्ट की थी वो हमारे पास सेव हो गई है। अब आपने करना ये है कि आप जाएंगे पाक ऑर्डर 48 के अंदर और यहाँ यहाँ पर जो है वो आपको PCB project, PCB project, ये देखें Altium library क्रिएट हो गई, ठीक है। तो इस तरीके से जो है वो आप किसी भी PCB फाइल से जो है वो डेटा एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, लाइब्रेरी एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। उसका मेथड जो है वो इसी तरीके से जो है वो इंपोर्ट की जाती है। डिज़ाइन में जाके आपने make integrated library पे क्लिक करना है, देन फिर आपने यहाँ पे आके जो है वो डबल क्लिक करना है, फिर उसको आपको सेव करना है। ये पूरा प्रोसीजर है लाइब्रेरी इंपोर्ट करने का। तो आज की वीडियो के अंदर जो है मैंने आपको यही चीज़ें जो है वो बतानी थी, ये लास्ट है बिल्कुल, बाकी सारी चीज़ें तो मैंने आपको बाकी लेक्चर्स के अंदर बता दिया है, डिज़ाइनिंग से रिलेटेड, रूल्स एंड रेगुलेशन से रिलेटेड, गड़बड़ फाइल और bomb file, each and everything मैंने आपको बता दी है। सिर्फ ये दो चीज़ें रह गई थी जो कि फ्रीलांसिंग से या कह लें कि कस्टमर से रिलेटेड थी, जो कि मैंने आपको बतानी थी, ताकि जो है वो किसी किस्म की भी जो है आपको परेशानी ना हो। अगर इसके अलावा कोई चीज़ फिर भी समझ में नहीं आती तो आप मुझसे कमेंट के ज़रिए पूछ सकते हैं। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, इंशाअल्लाह आपसे नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।